गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम अध्याय छः रेखाएँ एवं कोण पढ़ेंगे। इसके कुछ आधारभूत पद और परिभाषाएँ हैं। सबसे पहले ये आपने पहले भी पढ़ रखी हैं छोटी क्लासेज में, लेकिन इसको दोबारा से पढ़ेंगे हम। पहला है आपके पास परिभाषा, रेखाखंड किसे कहते हैं, ठीक है। तो दो बिंदुओं के बीच अनंत बिंदुओं का सरलतम जो बिंदु पथ होता है उसे हम क्या कहते हैं, रेखाखंड कहते हैं, ठीक है। तो आपके पास ये क्या कहते हैं, दो बिंदु ले लिया आपने, ये दो बिंदु हैं, तो इनके बीच में क्या असंख्य बिंदु, ये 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 ये, तो क्या है, ये असंख्य बिंदुओं का क्या है, बिंदु पथ है, ठीक है। तो आपके पास क्या हो जाएगा, ये रेखाखंड कहलाएगा। तो ये दो बिंदु ले लिया आपने, इनका नाम रख लिया ए बी, ठीक है। तो इसको कहेंगे हम रेखाखंड ए बी, और रेखाखंड ए बी को हम किसके द्वारा दर्शाएंगे, ए बी के ऊपर आप ये क्या कहते हैं, रेखाखंड का साइन डाल देंगे, इसके द्वारा क्या कहते हैं, दर्शाया जाता है। और ये जो दो बिंदु हैं इसको हम क्या कहते हैं, रेखाखंड के अंत बिंदु कहते हैं। फिर आपके पास दूसरी परिभाषा रेखा। अब रेखाखंड, आपके पास ये रेखाखंड दे रखा है, ये दो बिंदुओं के बीच के असंख्य बिंदुओं का जो सरलतम बिंदु पथ है उसको हम क्या कहते हैं, रेखाखंड कहते हैं। तो ये क्या असंख्य बिंदु इसके ऊपर, ठीक है, इसका जो बिंदु पथ है इसको हमने क्या कहा, रेखाखंड का है। अब इस रेखा को दोनों ओर विस्तारित करने पर, दोनों ओर विस्तारित कर दिया हमने, इधर भी विस्तारित कर दिया, ये रेखाखंड हो गया ए बी, इसको हमने इस साइड भी क्या कहते हैं, विस्तारित कर दिया, ठीक है। तो इसकी कोई क्या कहते हैं, सीमा नहीं है, तो इसलिए हम इसको क्या दिखाएंगे, एरो, एरो के द्वारा दर्शाएंगे। इसी तरह से हमने इस ओर भी इसको विस्तारित कर दिया ये डॉटेड लाइन से, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, ये क्या बन जाएगी, रेखा ए बी। इसको हम क्या कहेंगे, रेखा ए बी। और रेखा ए बी को हम क्या करते हैं, ए बी के ऊपर ये रेखा का साइन डाल देंगे, इसके द्वारा क्या किया जाता है, दर्शाया जाता है। अब किरण किसे कहते हैं, अब रेखा का वह भाग जिसका एक अंत बिंदु होता है उसे हम क्या कहते हैं, किरण कहते हैं। अब देखिए भाई, इस वाले पार्ट को छोड़ दीजिए, ठीक है, ये वाला पार्ट छोड़ दिया तो ये एक अंत बिंदु, तो आपके पास क्या बन जाएगी, किरण बन जाएगी। देखिए एक ये, तो आपके पास ये क्या है, किरण है, ये आ गया ए और यहाँ पे इसका नाम रख दिया बी, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे, किरण ए बी कहेंगे। इसका एक ही अंत बिंदु है, इसका क्या है, एक ही अंत बिंदु है। तो रेखा का वह भाग जिसका एक अंत बिंदु होता है किरण कहलाती है। और रेखा किरण पी क्यू को, किरण पी क्यू को हम क्या कहते हैं, किरण, किरण पी क्यू को हम, किरण पी क्यू को इसके द्वारा, ये जो आपके पास ये काट देंगे, ये आपके पास ये किरण का साइन आ जाएगा। तो पी क्यू ले रखा है, यहाँ पे पी क्यू नाम रख देंगे हम, इसका क्या रख देंगे, ए बी की बजाय क्या रख देंगे, पी क्यू रख देंगे, ठीक है। तो पी क्यू के द्वारा दर्शाया जाता है। अब है आपके पास अगली डेफिनेशन है असंरेख बिंदु। असंरेख बिंदु किसे कहते हैं, यदि तीन या तीन से अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हो तो हम उन्हें क्या कहते हैं, असंरेख बिंदु। क्या मतलब हुआ, आपके पास ये रेखा है, आपने ये रेखा ले ली, ठीक है, तीन बिंदु, तीन हो सकते, चार हो सकते, कोई मैं ये ये तीन बिंदु ले लिया आपने, ये तीन बिंदु ए बी सी, ये क्या है, एक रेखा के ऊपर स्थित है, इसलिए क्या कहते हैं, क्या होंगे, असरेख बिंदु कहलाएँगे। क्योंकि यहाँ पे लिख भी सकते हैं आप, क्योंकि बिंदु कौन कौन से, ए कोमा बी तथा सी, ठीक है, रेखा ए बी सी, तो रेखा लिखने के बजाय आप ये वाला साइन में रख, रेखा ए बी सी पर स्थित हैं, इसलिए ये तीनों बिंदु क्या है आपके, असरेख बिंदु हैं। आपने ये सारा काम किससे करना, स्केल से करना, ठीक है। मैं हाथ से खींच रही हूँ, लेकिन आपको क्या करना है, स्केल से खींचने हैं ये सारे जितनी भी आकृतियां हैं। अब है इसके बाद कोण। कोण किसे कहते हैं, जब दो किरण एक ही अंत बिंदु, एक ही अंत बिंदु से प्रारंभ हो, ठीक है, तो हमारा क्या बनता है, कोण बनता है। आपके पास दो, ये आपके पास एक अंत बिंदु, एक किरण आपके पास ये होगी, ओ ले लिया, ये एक किरण ओ ए होगी, एक किरण क्या होगी आपके पास, ओ बी। समझ में आया, एक किरण ओ ए और एक और किरण ओ बी, ये दोनों एक ही अंत बिंदु से क्या हो रही है, शुरू हो रही हैं, एक इस साइड गई और एक इस साइड आई, तो ये क्या बनना आपके पास, ये कोण बनता है। तो इन दोनों किरणों के बीच में क्या बनेगा आपका, कोण बनेगा, ठीक है। और ये कोण बनाने वाली जो ये दो किरणें हैं, इनको हम क्या कहेंगे, कोण की भुजाएं कहेंगे। और जो ये क्या कहते हैं, इनका, इन दोनों किरणों का उभयनिष्ठ बिंदु है, तो उभयनिष्ठ बिंदु क्या है ये, इसको हम क्या कहते हैं, कोण का शीर्ष कहते हैं। तो आकृति में आपके पास कोण की भुजाएं लिखेंगे आप ओ ए, ठीक है, तो ओ ए लिखेंगे कोण की भुजाएं ओ ए कोमा ओ बी, ठीक है, और शीर्ष लिखेंगे ओ, शीर्ष क्या आ जाएगा आपका, ओ आ जाएगा, ठीक। अब अगली है आपके पास डेफिनेशन। अब है आपके पास कोणों के प्रकार, ठीक है। आपने क्या कहते हैं, छोटी क्लासेस में पढ़ रखे हैं कोणों के प्रकार, लेकिन नाइन्थ में चैप्टर है तो हम इनको पढ़ लेते हैं। अब न्यून कोण किसे कहते हैं, वह कोण जिसका माप जीरो डिग्री से अधिक और नब्बे डिग्री से कम हो उसे न्यून कोण कहते हैं। तो न्यून कोण दिखा देंगे आप, आपने ये, तो आपका ये कोण क्या हो जाएगा, न्यून कोण लिख देंगे ओ ए और बी, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, न्यून कोण, ठीक है। नब्बे डिग्री से, जीरो डिग्री से ज़्यादा है और नब्बे डिग्री से कम, तो नब्बे डिग्री ये होगा ना आपके पास, ये नब्बे डिग्री के लिए लाइन होगी, तो जीरो डिग्री से अधिक और नब्बे डिग्री से कम इस कोण का माप है, इसलिए इस कोण को कहेंगे हम न्यून कोण कहेंगे। अब समकोण, वह कोण जिसका माप क्या हो, नब्बे डिग्री हो, समकोण कहलाता है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, एक समकोण खींचना है, सीधी लाइन ही खींचनी है आपने ये, तो आपके पास क्या हो जाएगा, और ये जो साइन होता है आपके पास किसके लिए होता है, समकोण के लिए होता है। तो ये समकोण हो गया आपके पास, वह कोण जिसका माप नब्बे डिग्री समकोण कहलाता है। अब अधिक कोण, वह कोण जिसका माप नब्बे डिग्री से अधिक और एक सौ अस्सी डिग्री से कम हो, अधिक कोण कहलाता है। तो आपने क्या कहते हैं ये, अब नब्बे डिग्री का ये सीधी लाइन होनी चाहिए थी, नब्बे डिग्री से अधिक, तो आपके पास ये नब्बे डिग्री से अधिक हो गया, तो आपके पास ये जो कोण होगा ये क्या होगा आपके पास, अधिक कोण होगा, ओ ए या पी और ये क्या हो गया आपके पास क्यू हो गया। तो एंगल ओ पी क्यू आपका क्या हो गया? अधिक कोण हो गया। इसका माप क्या हो गया? नब्बे डिग्री से अधिक। नब्बे डिग्री के लिए लाइन होना था ना, और एक सौ अस्सी डिग्री आपके पास ये है, नब्बे डिग्री से अधिक हो गया और एक सौ अस्सी डिग्री से कम हो गया। तो ऐसे कोण को हम क्या कहेंगे? अधिक कोण कहेंगे। अब आपके पास है ऋजु कोण या सरल कोण। अब आपके पास क्या है? ऋजु कोण या सरल कोण किसे कहते हैं? वह कोण जिसका माप एक सौ अस्सी डिग्री हो तो उसको हम ऋजु कोण भी कहते हैं या सरल कोण भी कहते हैं। तो आप एक सीधी लाइन खींच देंगे, ठीक है, ये बिंदु ले लिया, आपके पास क्या आएगा ये, ये एक सौ अस्सी, तो ये आपका ऋजु कोण हो गया, ठीक है। अब है प्रतिवर्ती कोण। प्रतिवर्ती कोण किसे कहते हैं? वह कोण जिसका माप एक सौ अस्सी डिग्री से अधिक और तीन सौ साठ डिग्री से कम होता है, प्रतिवर्ती कोण कहलाता है। अब क्या है आपके पास? अब आपके पास ये वाला जो कोण है आपके पास ये, ठीक है, ये जो कोण है आपके पास, ये आपके पास क्या है? प्रतिवर्ती कोण है। ये वाला जो कोण है आपके पास, ये क्या है? प्रतिवर्ती कोण। तो यहाँ पे लिख भी सकते हैं आप, ये क्या है? प्रतिवर्ती कोण। इसका जो माप है आपका 180 डिग्री से, सॉरी, प्रतिवर्ती कोण, प्रतिवर्ती कोण, प्रतिवर्ती कोण है ये आपका, ठीक है। ये वाला जो कोण है आपके पास, ये जो बन रहा है, ये आपका क्या है? प्रतिवर्ती कोण है, ठीक। अब है क्या पूरक कोण। पूरक कोण किसे कहते हैं? ये भी पढ़ रखा है आपने छोटी क्लास में, सेवन्थ में पढ़ रखा है। यदि दो कोणों के मापों का योग क्या कहते हैं नब्बे डिग्री हो तो वो एक दूसरे के पूरक कोण कहलाते हैं। जैसे आपके पास ये, आपके पास एक कोण है, माना ये क्या है साठ डिग्री का है, तो इसका पूरक कोण क्या होगा? तीस डिग्री होगा। तो इसका पूरा कोण क्या होगा? तीस डिग्री होगा। मैंने कहा कि क्या कहते हैं सत्तर डिग्री का पूरक कोण, सत्तर डिग्री का पूरा कोण आपको बताना है, तो कितना होगा? इसमें हम कितना जोड़े कि नब्बे हो जाए? बीस डिग्री, ठीक है। तो सत्तर डिग्री का जो पूरा कोण होगा वो कितना होगा आपका? बीस डिग्री होगा, ठीक है। यदि मैं कहूँ बीस डिग्री का पूरा कोण कितना होगा तो आपका क्या होगा? सत्तर डिग्री। तो दोनों कोणों का योग कितना होना चाहिए आपका? नब्बे डिग्री होना चाहिए। तो आपके पास क्या क्या ऐसे कोण क्या कहलाएंगे आपके? एक दूसरे के पूरक कोण कहलाएंगे। सत्तर डिग्री का पूरा कोण बीस डिग्री, अगर मैं पूछूं बीस डिग्री का पूरा कोण क्या होगा आपका? सत्तर डिग्री होगा। क्लियर हो गया। अब है क्या संपूरक कोण। यदि दो कोणों के मापों का योग कितना हो? एक सौ अस्सी डिग्री हो, तो वह एक दूसरे के संपूरक कोण कहलाते हैं। जैसे आपके पास मैंने कहा माना क्या कहते हैं, आपके पास एक कोण के सत्तर डिग्री, ठीक है, सत्तर डिग्री का संपूरक कोण निकालना मुझे, तो सत्तर डिग्री का अब इसमें कितना जोड़े कि एक सौ अस्सी डिग्री आ जाए, एक सौ दस, ठीक है, तो क्या एक सौ दस डिग्री निकालना है आपने, तो ये आपके पास एक सौ दस डिग्री आ गया, ठीक है। तो सत्तर डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा, एक सौ अस्सी डिग्री। तो जिसका आपने संपूरक निकालना है उसको एक सौ अस्सी डिग्री से घटा दीजिए, तो क्या आ जाएगा, उस कोण का संपूरक कोण आ जाएगा। माना मैंने कहा कि आपके पास एक सौ बीस डिग्री का संपूरक कोण निकालना है आपको, एक सौ बीस डिग्री का संपूरक कोण, तो एक सौ बीस डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा आपके पास, क्या करेंगे आप, एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस को घटा देंगे। या देखिए आप एक सौ बीस डिग्री में हम कितना जोड़ें कि आपको एक सौ अस्सी डिग्री मिल जाए, तो कितना जोड़ेंगे हम इसमें, साठ डिग्री, ठीक है। और सीधा निकालने का तरीका क्या है, जिस का आपने संपूरक कोण निकालना है उसको एक सौ अस्सी में से माइनस कर दिया, तो एक सौ अस्सी में से मैंने एक सौ बीस को माइनस कर दिया, तो क्या आ गया आपके पास, साठ डिग्री आ गया। इसी तरह पूरा कोण निकालना है, जिसका पूरा कोण निकालना है उसको नब्बे डिग्री में से क्या कर दीजिए आप, माइनस कर दीजिए, वो उस कोण का क्या आ जाएगा, पूरा कोण आ जाएगा। Thank you.